आजकल अट्रैक्टिव दिखने के लिए बहुत सारे लोग हेयर ट्रीटमेंट्स लेते हैं, चाहे वो हेयर स्मूथनिंग हो, परमिंग हो या फिर हेयर कर्लिंग, थिक और ट्रेंडी हेयर किसको नहीं पसंद। आजकल के न्यू टेक्नोलॉजी और ट्रीटमेंट से सब कुछ पॉसिबल है। आप चाहे तो अपने हेयर को ट्रिम कर सकते हैं या फिर एक्सटेंड या फिर हेयर इम्प्लांट भी कर सकते हैं। बहुत सारे लोग ये नहीं जानते कि इन ट्रीटमेंट्स के साइड इफेक्ट्स और आफ्टरमैथ क्या होते हैं। तो आज का हमारा वीडियो है रिस्क और साइड इफेक्ट्स जो इस हेयर इम्प्लांट ट्रीटमेंट से होते हैं। पर दोस्तों, अब शुरू करने से पहले हमारे चैनल से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल ASKIGURU को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो पहले हम जानेंगे कि hair transplant सर्जरी के क्या रिस्क है। हेयर ट्रांसप्लांटेशन एक extremely safe out patient process होता है, जहां पेशेंट को हॉस्पिटल में ओवरनाइट रुकने की जरूरत नहीं होती और ये प्रोसेस विदाउट कोई कॉम्प्लिकेशन या रिस्क के होते हैं। फिर भी सर्जरी के केस में बहुत चांसेस होते हैं रिस्क के, जो एक पेशेंट के साथ उनके स्पेसिफिक सर्जन में ही उनको डिटेल में कंसल्टेशन देंगे। Temporary thinning of pre existing hair. Although rare cases में प्री एग्जिस्टिंग हेयर सर्जरी के बाद थिनिंग भी हो सकते हैं। कहते हैं कि वो प्री एग्जिस्टिंग हेयर अपनी नॉर्मल कंडीशन में आने के लिए कुछ महीने लग जाएंगे। Bleeding and pain. कभी कभी ब्लीडिंग और पेन भी होने लगता है। डॉक्टर्स कहते हैं कि ये नॉर्मल इफेक्ट है और ब्लीडिंग स्टॉप भी हो जाता है सिंपल प्रेशर से। कहते हैं पेन कुछ रेयर केसेस में ही होता है और 50% ऑफ पेशेंट्स को पेन रिलीवर्स की भी जरूरत नहीं होती, जबकि कुछ पेशेंट्स को सोल्पाडाइन और पेनाडोल की जरूरत भी पड़ सकती है कुछ दिनों तक। नंबनेस एंड हिकअप्स। एक शॉर्ट टाइम के लिए नमनेस भी आती है। यूजुअली जिस एरिया में ट्रांसप्लांट किया गया होता है उस जगह पर नमनेस 3 या 18 वीक तक हो सकती है और नमनेस कभी कभी ट्रबलसम और लॉन्ग लास्टिंग भी होता है। हिकअप्स किसी पेशेंट को सर्जरी के बाद आते हैं। ये हिकअप्स सर्जरी के बाद क्यों होते हैं इसकी वजह अब तक इतनी स्पेसिफाइड नहीं है, but hiccups hair transplantation then scalp reduction के बाद जरूर आते हैं। इचिंग। सर्जरी के बाद इचिंग अक्सर होती है और वो कुछ दिनों तक इरिटेटिंग भी हो सकती है। रोजाना शैम्पू करने से कुछ हेल्प हो जाएगी। Swelling and infection. Swelling hardly कोई केस में होता है, पर फिर भी सेंसिटिव स्किन लाइक आईज के पास ब्लैकनेस हो सकती है या फिर फोरहेड के पास स्वेलिंग भी हो सकती है। Cysts and scarring. कहते हैं कि कुछ सिनेरियो में सिस्ट्स होते हैं जिस एरिया में इंसर्ट किया होता है इंजेक्शंस और ट्रीटमेंट जो कुछ वीक्स में चला जाता है। हाँ, पर केलॉइड स्कैरिंग आ सकती है प्री डिस्पोज्ड इंडिविजुअल्स को, बट ये केस 1 in 1000 cases में से एक होता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ side effects of hair implanting treatment के। और अगर आपके पास भी इससे जुड़ी और भी कुछ जानकारी है तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। और अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर कीजिए। तो अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों, धन्यवाद।